फाइनेंस से जुड़ी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन पाने के लिए फिनोवेशंस अपडेट्स को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। नमस्कार, आज के फिन पॉइंट सेशन में आपका स्वागत है और आज का फर्स्ट अपडेट है Hospitality firm OYO ने कोरोना संकट के बीच अपने Employees की salary में कटौती और लीव विदाउट पे पर भेजने का जो फैसला किया था उसे वापस ले लिया गया है। OYO ने भारत और साउथ एशिया में अपने रेगुलर Employees को 1 अगस्त से पूरी salary देने का अनाउंसमेंट किया है। आपको बता दें, कुछ टाइम पहले कंपनी ने कोविड 19 संकट के चलते Employees की salary में कटौती या लीव विदाउट पे पर भेजने जैसे कदम उठाए थे। नेक्स्ट अपडेट है, coronavirus के बढ़ते मामलों और जनरल business activities में आ रही प्रॉब्लम्स को देखते हुए insurance regulator IRDA ने life insurance companies को इलेक्ट्रॉनिक तरीके से बीमा पॉलिसी यानी ई-पॉलिसी जारी करने की परमिशन दे दी है। Insurance Regulatory and Development Authority of India ने एक सर्कुलर जारी कर life insurance companies को पॉलिसी डॉक्यूमेंट पब्लिश कर इंश्योरेंस होल्डर्स के पास भेजने के नियम से छूट प्रोवाइड की है। हालांकि ये छूट कंडीशनल है। IRDA के अनुसार ये छूट 2020-21 के दौरान जारी की जाने वाली सभी इंश्योरेंस पॉलिसीज के लिए वैलिड रहेगी। नेक्स्ट अपडेट है, social media networking company Facebook Inc अपने प्लेटफॉर्म पर अक्सर नए-नए फीचर्स लॉन्च करती रहती है। अब कंपनी ने Whatsapp web पर Facebook Messenger Rooms Feature launch किया है। इस फीचर के जरिए Whatsapp पर अब एक साथ 50 लोग जितनी देर चाहें उतनी देर वीडियो कॉल कर सकेंगे। हालांकि ये फीचर अभी सिर्फ Whatsapp web पर लॉन्च हुआ है, यानी इसका इस्तेमाल अभी सिर्फ डेस्कटॉप और लैपटॉप पर ही हो सकेगा। स्मार्टफोन पर यह फीचर लॉन्च होगा, इसके बारे में अभी कोई जानकारी नहीं दी गई है। नेक्स्ट अपडेट है, Naukri.com, 99acres.com और Zomato के जरिए कारोबार करने वाली कंपनी Info Edge ने 1875 crore रुपीस कलेक्ट करने के लिए 4 अगस्त को अपना Qualified Institutional Placement यानी QIP launch किया है। इस इशू के तहत बोर्ड द्वारा अप्रूव्ड पूरे 1875 crore रुपीस कलेक्ट करने की योजना है। इस QIP का प्राइस NSE पर शेयर के 4 अगस्त की क्लोजिंग प्राइस 3,186.1 रुपीस से 5.2% डिस्काउंट पर तय किया गया है। आपको बता दें कि 30 जून 2020 को कंपनी के बोर्ड ने QIP के जरिए 1875 crore रुपीस कलेक्ट करने के प्रपोजल को परमिशन दी थी। Info Edge भारत की ऐसी पहली डॉट कॉम कंपनी है जो 2006 में शेयर बाजार में लिस्ट हुई थी। नेक्स्ट अपडेट है, Stock market Regulator SEBI ने Kavveri Telecom Products और 4 दूसरे लोगों पर टोटल 39 लाख रुपीस जुर्माना लगाया है। ये जुर्माना कई नियमों का वायलेशन करने पर लगाया गया है। इनमें डिस्क्लोजर नियम का वायलेशन भी शामिल है।
जिन चार लोगों पर जुर्माना लगाया गया है उनमें C S Reddy, Uma Reddy, R H Kasturi और एल निकोलस शामिल हैं। SEBI ने 1 अगस्त 2012 से नवंबर 2012 के दौरान Kaveri Telecom Products के शेयर्स में खरीद फरोख्त की जांच की थी। इस जांच में पाया गया कि सी एस रेड्डी और आर एच कस्तूरी ने नॉन पब्लिक इंफॉर्मेशन हासिल करने के बाद 5 सितंबर 2012 को इस शेयर की खरीद फरोख्त की थी। उस समय में भी कारोबार हुआ जब इसकी परमिशन नहीं थी। उस समय C S Reddy, R H Kasturi और निकोलस कंपनी के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर थे। ऑर्डर के अनुसार SEBI ने कहा कि सी एस रेड्डी और कस्तूरी ने डायरेक्टर पोजीशन पर रहते हुए जरूरी खुलासे नहीं किए। नेक्स्ट अपडेट है Domestic car company Tata Motors के अनुसार वो भारत में Passenger Vehicle Business के लिए एक strategic partner की तलाश कर रही है। कंपनी अपनी होली ओन्ड वाली इस यूनिट की हिस्सेदारी को 9,417 करोड़ रुपीस में बेचना चाहती है। टाटा ग्रुप कई यूरोपियन और ईस्ट एशियन कंपनीज के साथ बातचीत में जुटा हुआ है जो उसके Passenger Vehicle market की 49% हिस्सेदारी खरीद सकते हैं। फाइनेंशियल ईयर 2019-20 में इस बिजनेस से उसका 4% टर्नओवर यानी लगभग 10,297 करोड़ रुपीस आया था। नेक्स्ट अपडेट है Aarti Surfactants एक ऐसा शेयर है जो लिस्टिंग के 20 दिनों के अंदर हाफ प्राइस पर पहुंच गया था। उसके बाद कंपनी के प्रमोटर्स सामने आए और लार्ज स्केल पर ओपन मार्केट से शेयर खरीदा, जिसके बाद पिछले दो दिनों से ये शेयर upper circuit touch कर रहा है। Aarti Surfactants ने आरती इंडस्ट्री से खुद को अलग करते हुए 14 जुलाई को लिस्टिंग कराई। उस दिन शेयर का प्राइस 510 रुपीस पर पहुंचा, जो इसका बावन हफ्तों का हाईएस्ट लेवल है। इसके बाद से लगातार इसके शेयर ने लोअर सर्किट को टच किया और 4 अगस्त को 222 के लेवल तक पहुंच गया, जो इसका बावन हफ्तों का लोएस्ट लेवल है। 20 दिनों के अंदर शेयर का प्राइस आधा हो जाने पर कंपनी के प्रमोटर्स चंद्रकांत वी गोगड़ी और जया चंद्रकांत गोगड़ी सामने आए और इन्होंने मिलकर कुल तीन लाख शेयर्स खरीदे। इसके अलावा Alpha Leon Enterprises, Dhiren Kishore Shah, Haresh Kunwar ji और मुलराज चंदूलाल गाला ने भी कंपनी के शेयर्स खरीदे। इसके बाद इन्वेस्टर्स का भरोसा वापस लौटा और पिछले दो दिनों से ये upper circuit को टच कर रहा है। आज इसका प्राइस 257 रुपीस पर है। नेक्स्ट अपडेट है Indian Railway Uttar Pradesh के Ayodhya railway station की कायापलट की तैयारी में है। रेलवे के ट्रैफिक अनुमान के अनुसार राम मंदिर के निर्माण से अयोध्या बहुत बड़ा तीर्थ स्थल बन जाएगा और यहाँ वाराणसी और प्रयागराज जितने तीर्थ यात्री आने लगेंगे। इसको देखते हुए रेलवे ने Ayodhya railway station के रीडेवलपमेंट का बजट भी 80 करोड़ रुपीस से बढ़ाकर 104 करोड़ रुपीस कर दिया है। अयोध्या में राम मंदिर का शिलान्यास समारोह 5 अगस्त यानी आज ही हुआ है। वहीं Ayodhya railway station का भी मॉडर्न फैसिलिटीज के साथ मेकओवर होने जा रहा है।
इस रेलवे स्टेशन के मेकओवर पर 104.77 करोड़ रुपीस खर्च होंगे। यहाँ पर हमारा आज का फिन पॉइंट सेशन समाप्त होता है। ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट्स करके जरूर बताएं और वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर करें। हमसे जुड़े रहने के लिए थैंक यू.